Hello guys, welcome to my channel Railway Aspirants. मैं सुमित आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारी आज की इस नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे के NTPC CBT 2 को लेकर। ओके, जो अभी आने वाला है, अभी फ़िलहाल तो CBT 1 का एग्ज़ाम चल ही रहा है, तो CBT 2 के लिए हम कैसे प्रिपेयर करेंगे, यानी कि अभी जो एग्ज़ाम हुआ है ओके, उसे तो हम सब ने अटेम्प्ट कर ही लिया है। ओके, तो जिसका भी अच्छा अटेम्प्ट हुआ है बहुत अच्छी बात है। तो आने वाले वीडियो के लिए हम कुछ जो भी प्रिपरेशन प्रिपरेशन स्ट्रेटजीज रहेगी उसे हम डिस्कस करेंगे। ओके, तो जैसे कि जो एग्ज़ाम पैटर्न पैटर्न जो होगा इसका, ओके, एग्ज़ाम पैटर्न हम देख लेते हैं। इसमें हमें टाइम मिलेगा टोटल 90 मिनट्स का सेम, जो कि CBT 1 में भी सेम था। इसमें हमें जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन 50 देखने को मिलेंगे, मैथमेटिक्स के 35 और जनरल इंटेलिजेंस के 35। ओके, टोटल मिला के 120 नंबर्स हो जाएंगे क्वेश्चंस के, और जो टाइम होगा वो 90 मिनट्स यानी डेढ़ घंटे का ही होगा। तो हमें इस तरह से प्रिपेयर करना है कि हम मैक्सिमम क्वेश्चंस राइट या करेक्ट अटेम्प्ट कर सके। ओके, तो जो उसका सिलेबस है, सिलेबस में आप सभी को दिखा देता हूँ। ये तो जनरली सभी को पता होगा यार, आजकल हर कोई यूट्यूब पे है, सब कुछ चेक करता रहता है। ओके, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, तो मैं आपको एक शॉर्ट में दिखा देता हूँ। इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी अगर आपको चाहिए तो। मैथमेटिक्स का जो है, उसके बाद है रीजनिंग का, ये तो आप सभी को पता होगा। और जनरल अवेयरनेस का देखिए मैंने कुछ अलग तरीके से लिखा है इसमें, क्योंकि बहुत से लोगों ने आपको जो चाहिए डिटेल्स में तो वो भी आपको मिल जाएगा, आप थोड़ा बहुत सर्च करते हो तो। इसमें मैंने क्या दिखाया है कि मैंने डायरेक्टली एक STRATEGY बता दी है जिसमें कि हम सभी क्या जो अटेम्प्ट करेंगे, जैसे हम पढ़ाई करेंगे उसी तरह से जो मैं करने वाला हूँ वो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, आप भी इसे फॉलो कर सकते हो। होप सो आप, आप सभी को अच्छा लगेगा। जैसे देखिए मॉर्निंग को 6 बजे अंकित अवस्थी सर की एक करंट अफेयर्स की क्लास होती है। गाइस रियली ऑसम ओपिक, मतलब बहुत ही पावरफुल यार लेक्चर है वो, क्योंकि उसमें जो नॉलेज सर देते हैं ना, मतलब कि हमें होते तो 10 ही क्वेश्चन होते हैं, लेकिन उसमें बहुत से क्वेश्चंस हमें सीखने को मिलते हैं, बहुत सी बातें सर डेली अपडेट करते रहते हैं। ओके, स्टैटिक जीके भी उसमें डिस्कस होता है, ठीक है। उसके बाद जो पढ़ना है स्टैटिक जीके, वो लूसेंट से भी आप पढ़ सकते हैं। मैं तो लूसेंट से ही पढ़ता हूँ, और मैं होप अगर हो सके तो मैं लूसेंट के कुछ जो वीडियोस है वो भी बनाकर यहाँ पे अपलोड कर दूँगा। साइंस का तो PCM यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी हमें तीनों पढ़ना है। ओके, तो आप प्रेफर करते हो जो भी बुक आपके हिसाब से। ओके, बेस्ट तो लूसेंट ही है, मेरे पास लूसेंट और स्पीडी की बुक है। ओके, और जीके का अगर आपको लेक्चर से लेक्चर्स अटेंड करना है और एक बेस्ट चैनल है तो Wifistudy, जिससे मैं अटेंड जिससे मैं अटेम्प्ट करूँगा, ठीक है। आगे देखिए अब डेली रूटीन जो मेरा रहेगा, मॉर्निंग को 6 बजे मैं यूट्यूब से करंट अफेयर्स की अंकित सर की क्लास लेता हूँ, ठीक है। दस बजे, दस, हाँ, दस बजे शायद, दस या ग्यारह बजे आप अगर लेक्चर चाहे तो Wifistudy पे लेक्चर होते हैं सर के, वो भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। उसके बाद या मैं तो खुद से दस बजे लेक्चर्स मतलब खुद से स्टडी करूँगा थोड़ा सेल्फ स्टडी साहिल सर के जो भी लेक्चर्स है, क्योंकि मैंने एक बार सिलेबस तो कंप्लीट कर लिया है, तो उस हिसाब से अभी जैसे जैसे मैंने पहले अटेम्प्ट किया था उस हिसाब से मैं डेली दस बजे लेक्चर्स अटेंड करूँगा साहिल सर के। एक बजे आप ब्रेक ले सकते हो, ठीक है, जैसे लंच ब्रेक या फिर कुछ भी। उसके बाद दो बजे तक तो आप फ्री रहोगे, खाना पीना खा लिया, थोड़ा ब्रेक ले लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, दो बजे लूसेंट की जो बुक होगी आपकी, ओके, आप बुक से पढ़ सकते हो या फिर यूट्यूब से, लेकिन बुक आपको कंपलसरी पढ़ना है, क्योंकि क्या होता है हम जब खुद से पढ़ते हैं कोई चीज़ तो हमें वो ज़्यादा बेटर लग, याद रहती है, ओके। तो आप यूट्यूब मतलब एक बार क्या करिए कि आप खुद से पढ़ लीजिए, ओके, एक कोई टॉपिक स्पेसिफिक टॉपिक जैसे हिस्ट्री का आपने ले लिया एक, एक ठीक है, छोटे मोटे जो टॉपिक्स रहेंगे कोई भी आपको पता है जो आपके सिलेबस के सिलेबस में होते हैं, हम सभी को पता है यार, इतना तो कोई डिटेल्स में किसी को जानने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हम अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमें पता ही होगा, ठीक है। तो लूसेंट की बुक में से पढ़ लीजिए, उसके बाद आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो उसी टॉपिक को, उसके जो रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं आप उसे एक बार आ, सुन सकते हैं, सुन लीजिए, एक बार देख लीजिए, याद कर लीजिए, जिससे क्या हो जाएगा कि आपका डबल अटेम्प्ट हो जाएगा। एक तो आप खुद पढ़ोगे बुक से, और सेकंड आपको यूट्यूब से जो मतलब जो भी वीडियोस होते हैं उसे सुन के आपको और मतलब कि रिपीट हो जाएगा कि हाँ यार मैंने ये पढ़ा था और अभी सर ने भी यूट्यूब वीडियो में यही बताया। कोई भी चैनल हो, ठीक है, जो भी रहेगा, ऐसा कुछ नहीं कि यही चैनल, इस पर तो अभी टाइम है, अभी अभी तो अपलोड नहीं करूँगा मैं फ़िलहाल, लेकिन मैं जल्दी कर दूँगा, ओके। लूसेंट की जो सीरीज़ है मेरे पास और जो बेसिक रहेगी उसमें कोई डिटेल्स नहीं रहेगा। उसके बाद रीजनिंग का प्रैक्टिस आपको शाम को डेली करना है, क्योंकि रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें होता है ईजी है, लेकिन आपको प्रैक्टिस की बहुत ज़रूरत होती है। प्रैक्टिस के बिना आप रीजनिंग को इतना मतलब अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे पूरा, ठीक है। आप थोड़ा बहुत कर लोगे, लेकिन अगर आप डेली प्रैक्टिस करते हो तो आप thirty out of thirty, thirty five out of thirty जो भी रहेगा आप पूरा अटेम्प्ट कर सकते हो, अगर आपका डेली और प्रॉपर प्रैक्टिस रहेगा तो, ओके। और आठ बजे एक लेक्चर होता है साहिल सर का मैथ्स का, उसमें क्या होता है डेली आपको मतलब जो क्विज होते हैं ना, जैसे कि सर कैच द मैच करके अभी फ़िलहाल तो लेक्चर्स होते हैं, ओके, एनटीपीसी के लिए, तो आप उसे रात को अगर अटेम्प्ट करते हो तो आपका जो भी मतलब जो एक एक नई नई चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी, आप बस अटेम्प्ट कर लेना, एक बार चेक कर लेना, बहुत से लोग देखते भी होंगे, ठीक है। ये तो हुआ डेली रूटीन हमारा। उसके बाद मैं MOCK TEST की जानकारी देना चाहूँगा। फिलहाल मैंने यहाँ पे देखिए टेक्स्ट बुक डॉट कॉम एक अनअकैडमी की टेस्ट सीरीज़ होती है और एक ग्रेडअप की। तो मैंने टेक्स्ट बुक को यहाँ पे रेड मार्क किया है क्योंकि मैं खुद टेक्स्ट बुक से, आप सभी को पता होगा, टेक्स्ट बुक से ही यूज़ कर रहा हूँ, टेक्स्ट बुक का ही फॉलो कर रहा हूँ, जिसका मुझे जो बेनिफिट हुआ है उस वीडियो को भी मैंने बना लिया है ऑलरेडी और इस पर अपलोड कर दिया यूट्यूब चैनल पे मेरे, आप एक बार चेक कर सकते हो, चाहिए तो लिंक लिंक मैं आपको इसके डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। और उसके बाद है अनअकैडमी का टेस्ट सीरीज़ है, उसके बाद ग्रेडअप का आप चेक कर सकते हो। टेक्स्ट बुक एक बेस्ट अगर मैं अपने हिसाब से बता दूँ तो टेक्स्ट बुक करके है, उसे आप प्रेफर कर लीजिए। गाइज आपको किसी और टेस्ट सीरीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना तो मैं श्योरली कह सकता हूँ। ये हुआ टेस्ट सीरीज़ के बारे में जानकारी। और आगे देखते हैं, हम बात करेंगे तो यूट्यूब चैनल्स की पढ़ाई करने के लिए।
तो बेस्ट चैनल है Wifistudy, इस पर आपको फैकल्टीज मिलेंगे, कंटेंट भी अच्छा मिलेगा, ठीक है। तो आप एक बार ट्राई कर लेना, Wifistudy करके चैनल है। सेकंड बात करते हैं तो Crazygk trick, इसमें क्या होता है जो भी कंटेंट है ओके वो अवेलेबल है एक ट्रिक के माध्यम से, ठीक है। अच्छी अच्छी ट्रिक्स इसमें बताई गई है कि जिससे आपको क्या होता है पढ़ने में, याद रखने याद रखने में आसानी होगी गाइस, ठीक है। फिर उसके बाद है ravi study iq, ये चैनल भी अच्छा है, इस पर आपको नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस भी ज़्यादा मिलते हैं। अगर कोई टॉपिक आपको पढ़ना है उसे आप ravi study iq पे अगर देखते हो, ठीक है, सपोज सोलर सिस्टम, तो सोलर सिस्टम के मैक्सिमम क्वेश्चन उन्होंने यहाँ पे अपलोड किए हुए हैं, जिससे कि क्या होता है कोई भी क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं, ठीक है। आपने जो भी दिन भर पढ़ा है, बुक से पढ़ा है, ठीक है, वो भी आपको उसमें मिल जाएगा, जिसमें आपका रिवीजन भी अच्छा होता है। गाइस बेस्ट चैनल है जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद दिन भर अगर हम पढ़ाई करते हैं, शाम को एक आध घंटा तो हमें खुद के लिए देना चाहिए जिसमें हम खुद को मोटिवेट रख सके। तो कैसे, तो जैसे मैं मैं खुद का बताता हूँ, मैं क्या करता हूँ कि अपना पढ़ाई होने के बाद मैं शाम को यूट्यूब पे जाता हूँ। यूट्यूब पे उमंग स्टडी करके एक चैनल है, उस पर गाइस तरह तरह के जॉब इंटरव्यूज़ है, जैसे रेलवेज़ के, एसएससी के, बैंकिंग के, ठीक है, जो भी आपको मतलब जो भी आपका फील्ड है, लेकिन हमारा तो फ़िलहाल रेलवेज़ का है, तो रेलवेज़ का इत, इस इतने तरह के इंटरव्यू वहाँ पे उन्होंने मतलब अपलोड किए हैं बच्चों के जो सिलेक्ट हुए हैं, उसे आप देख लीजिए, उसमें आपको जानकारी मिलेगी कि मेडिक्लेम मेडिकल कैसा होता है, ओके, डॉक्यूमेंटेशन क्या होता है, कैसे होता है, सब जानकारी आपको वहाँ पे मिल जाएगी, जिसमें आपको फ्यूचर में अगर आप सिलेक्ट होते हो, अगर N T P C C B T two में सिलेक्ट होते हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं आ जाए, ठीक है, कि डॉक्यूमेंट्स के लिए क्या करना है, मेडिकल कैसे होगा, क्या होगा, तो उसकी जानकारी आपको वहाँ पे मिलेगी, ओके। और एक आप खुद ब खुद मोटिवेट रहोगे, जब आप किसी का इंटरव्यू देखते हो ना, तो गाइज एक खुद में भी एक सोच आती है कि यार मुझे भी इस जगह पे जाना है, मुझे भी इस तरह का इंटरव्यू देना है, या अगर खुद के बारे में मतलब दुनिया को बताना है कि यार ऐसे ऐसे है, तो आप खुद एक मोटिवेट हो जाते हो, ठीक है। तो ये उस चैनल का बेनिफिट आपको मिलेगा उमंग स्टडी पे, ठीक है गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। होप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको कोई भी डाउट होता है, कंसर्न होता है, तो आप कमेंट कर सकते हैं, जिसका आंसर मैं आपको ज़रूर दे दूंगा। Okay guys, thank you.